बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनी resturantstyle chickenspaghetti। तो जी जनाब, बहुत ही मज़ेदार स्पैगेटी की रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। रेसिपी आप लोगों ने पूरी वॉच करनी है, कोई भी स्टेप इसका मिस नहीं करना। ये बहुत ही झटपट से बन के तैयार हो जाती है, खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले पानी मैंने दो लीटर चूल्हे पर रख दिया था बॉयल होने के लिए। अब इसमें मैं शामिल करूँगी वन टेबल स्पून नमक, साथ ही शामिल करेंगे दो टेबल स्पून भर के ऑयल। ये देखिए, ये ऑयल मैंने डाल दिया। ऑयल डालना लाजमी होता है, इससे बड़ी अच्छी सी स्पैगेटी बॉयल होती है, चिपकती नहीं आपस में। चम्मच ला के सारी चीज़ों को मिक्स किया। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी स्पैगेटी का एक पैकेट जो चार सौ ग्राम वाला मेरे पास। ऐड करने के बाद हाई फ्लेम पे इसको पकाएंगे छः से सात मिनट के लिए और अच्छे से हमारी स्पैगेटी फुल बॉयल हो जाएगी। तो ये देखिए छः से सात मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे ठंड निकाल के ठंडा पानी ऊपर से गुजार के थोड़ा सा ऑयल लगा के एक साइड पे रख दूँगी। तो अब इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले डालेंगे कढ़ाई के अंदर तीन टेबल स्पून ऑयल चला गया। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी एक मीडियम साइज़ का प्याज था, चॉप करके ये ऐड कर देंगे इसमें। ये देखें चला गया। अब हाई फ्लेम पे इसको पकाएंगे, प्याज को तकरीबन एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे अच्छे से। तो देखें एक मिनट हो चुका है फ्राई करते हुए। अब मैं इसमें शामिल करूँगी वन टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। ये डालने के बाद मज़ीद एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन अच्छे से ख़त्म हो जाए। तो देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से अच्छे से एक मिनट के लिए मैंने सारी चीज़ों को भून लिया, प्याज और अदरक लहसुन को। अब इसमें मैं शामिल करूँगी चार सौ ग्राम के करीब मेरे पास बोनलेस चिकन थी। डालने के बाद इसको इतना भूनेंगे कि चिकन पिंक से वाइट हो जाए। देखिए माशाल्लाह से अच्छे से चिकन हमारी भुन चुकी है। अब इसमें मैं शामिल करूँगी वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च, वन टीस्पून पिसी लाल मिर्च, साथ ही शामिल करेंगे वन टीस्पून नमक, क्वार्टर टी स्पून जाएगी इसमें हल्दी, साथ ही शामिल कर देंगे डेढ़ टी स्पून के करीब पिसा हुआ धनिया। डालने के बाद एक मिनट के लिए भून लेंगे हाई फ्लेम पे ताकि मसाले हमारे अच्छे से पक जाएँ। तो ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से मसाले हमारे पक गए हैं। अब इसमें मैं शामिल करूँगी थ्री टेबल स्पून भर के टमाटो प्यूरी। ये देखिए ये सारी चली गई है और अच्छी तरह इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितने अच्छे से मैंने इन सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया। अब ढक के रखेंगे छः से सात मिनट के लिए ताकि हमारी चिकन इसी पानी में पक जाए। हल्की आंच पे पकाएंगे इसको। तो देखिए माशाल्लाह से चिकन हमारी पक चुकी है। सात मिनट के बाद ढक्कन मैंने खोल दिया है। अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसको। तो ये देखिए हाई फ्लेम पे जो नमी थी मैंने खुश्क कर लिया इसको भून के अच्छे से। अब इसमें मैं कुछ सब्जियां शामिल करूंगी, जो कि मेरे पास बारीक कटी बंद गोभी है डेढ़ कप के करीब, साथ ही एक बड़े साइज़ की मेरे पास गाजर थी, इसको भी मैंने जूलियन कट में कट कर लिया। साथ ही इसमें शामिल करेंगे शिमला मिर्च ग्रीन वाली, तो ये भी मैंने बारीक बारीक कट कर लिए। एक एक कप के करीब तीनों सब्जियां हैं। डालने के बाद अच्छी तरह एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे। साथ ही मैं शामिल कर दूंगी वन टीस्पून के करीब काली मिर्च, साथ ही शामिल कर देंगे दो table spoon chilli garlic sauce. ये देखें चला गया। इसी के साथ मैं शामिल करूंगी डेढ़ टीस्पून के करीब चिकन पाउडर, इससे बड़ा अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है, ये लाजमी ऐड करेंगे। साथ ही शामिल कर देंगे डेढ़ टेबल स्पून के करीब वाइट विनेगर चला गया। साथ ही शामिल करेंगे दो टेबल स्पून भर के चिली चिली सॉस।
इसी के साथ मैं ऐड कर दूँगी तीन टेबल स्पून भर के सोया सॉस। ये देखें चला गया। और अच्छी तरह सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे एक दफ़ा। तो ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से कितनी अच्छी सी हमारी सब्जियाँ पक रही हैं। सब्जियों को हमें बिल्कुल भी पकाना नहीं है, अच्छे से क्रंचीपन इसमें रहना चाहिए। सब्जियाँ हमारी तैयार हो गई हैं। अब मैं इसमें शामिल कर दूँगी spaghetti जो बॉयल करके रखी हुई थी। ये देखिए डाल दिया। अब अच्छी तरह इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार सी हमारी chickenspaghetti तैयार हो गई है। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। आप लोगों ने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। तो देखें अच्छे से इसे मिक्स करने के बाद अब मेरी spaghetti बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। देखिए माशाल्लाह लुकिंग वाइज कितनी खूबसूरत लग रही है, खाने में बहुत ही मज़े की ये तैयार हुई है। तो आप लोगों ने ज़रूर इसे ट्राई करना है। देखिए माशाल्लाह कितनी चटपटी सी लग रही है। तो चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।